मदर टेरेशा डिएस स्कूल सहिशना गढ़वा नरसरी से क्लास एक टक के लिए नमांगतन प्रारम चिनिया प्रखन के विभीन ग्राम खूरी डोल वेता तूरी मुंडा के अनेक मजदूर गए काम करने लौकडाउन में वही फस गए लोगों ने किसी तरह तो एक महिना का भी ज्यादा वक्त तो बिता दिया लेकिन अब उन्होंने घर आने के लिए सोचा जिससे 10-12 मजदूर बनारस से पैदल चल दिये मजदूरों ने बताया कि हम लोग को अपने गाउं आने में चार दिन लगा वहीं दूसरी शेतर ग्राम खूरी से सूरत गए मजदूरों ने बताया कि हम लोग गड़वा जिले के लगभग हर शेतर से 56 मजदूर वहीं के बस को 2,80,000 में बुक किया और वहीं के सरकार से किसी तरह परमीसन कराया और चल दिये लोगों ने बताया कि एक के पीछे 5000 किराया हम लोगों ने किसी तरह अपनी गाड़ी कमाई से दिया हम लोग को जहरखन सरकार से कोई लाव अभी तक नहीं मिला है जबकि हम लोगों ने पहले घर आने के लिए रेजिस्ट्रेशन भी करा दिया था इंतजार करते रहें लेकिन हम लोगों का कोई सूचना नहीं मिला यहां तक कि हम लोग गढ़वा भी आये तो कोई पूछने वाला तक नहीं था सभी लोगों ने अपने घर जाने से पहले चिनिया उप स्वास्त केंद्र पहुचा और अपना छेकप कराया चिनिया स्वास्त केंद्र के डॉक्टर वेंकेस्वर नारायन ने सभी लोगों की जाच की तथा सभी को समझाये कि आप लोगों को अभी 21 दिन तक अपने घरों में ही रहना है सोशल डिस्टेंस का पालन करना है घर से बाहर नहीं निकलना है अगर निकले जाने पर आप लोगों पर कारणूनी कारवाई की जाएगी तथा सभी के हाथों में मुहर लगाया गया तथा सभी को सपत पत्र भी भरवाया गया कि हम लोग 21 दिन तक घर में ही कुरंटाइन रहेंगे इस प्रक्रिया में चिनिया में ड्यूटी दे रहे मजिस्ट्रेट के रूप में मिथलेश कुमार ने भी लोगों को काफी कुछ समझाया तथा हिदायत भी दिया कि किसी को भी इन 21 दिनों के भीतर यदी कहीं बाहर गूंते हुए या किसी अन्य काम से किसी को देखा जाएगा तो उस पर कारवाई की जाएगी